तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को thumbnail बनाना सिखाऊँगी। जैसे मैं thumbnail बनाती हूँ वैसे ही सिखाऊँगी कि कैसे मैं thumbnail बनाती हूँ। तो मैं आज सारा आप लोगों को बिल्कुल स्क्रीन में जा कर के सिखाऊँगी और सिर्फ दो मिनट में मेरे जैसे thumbnail बना करके बिल्कुल कंप्लीट। तो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय कृष्णा। आप सभी लोग कैसे हैं? आशा रखते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। बहुत अच्छा दोस्तों, स्वस्थ होना चाहिए, मस्त होना चाहिए, अपने अपने कामों में व्यस्त होना चाहिए। तो चलिए लेट ना करते हुए मैं चलती हूँ आज thumbnail बनाना आप लोगों को सिखाने। तो चलिए दोस्तों, आप मेरे thumbnail में चलिए और thumbnail बनाना सीखिए और आप भी अपना वीडियो वायरल करना सीखिए। तो मेन वीडियो वायरल करने का मेन पॉइंट होता है thumbnail, तो इसलिए मैंने आप लोगों के सामने आज thumbnail बना लेकर के आई हूँ। तो चलिए लेट नहीं करते, अब जल्दी चल रहे हैं और आप लोगों को जल्दी से बहुत ही अच्छा सुंदर thumbnail बनाना सिखा रही है।
तो दोस्तों मैं अब आ चुकी हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पे। तो मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद अब मैं जाऊँगी पिक्सल ऐप में। कहाँ जाऊँगी? पिक्सल ऐप। तो मैंने पिक्सल ऐप ऑन कर लिया है। तो अब मैं जाऊँगी गैलरी इमेज, इमेज में जाऊँगी, इमेज साइज में। तो मैंने इमेज साइज में गई और देखा, तो मैं देखूँगी YouTube thumbnail सात सौ बीस पे ओके कर दूँगी। तो मैंने YouTube thumbnail पे ओके कर दिया, अभी ओके हो गया है। अब मैं लिख वो गैलरी कलर सेट करूँगी। तो मुझे इधर गैलरी का कलर नहीं अच्छा लगा, तो मैं जाऊँगी अपनी इमेज गैलरी में। तो वहाँ से मैंने कुछ डाउन कर रखा है, तो वहीं से मैं उठाऊँगी। मैं डाउन कर रखा, मुझे इधर के नहीं अच्छे लगते, तो मैंने उसी को उठा लिया। देखो, तो अब मैं आऊँगी एडिट में, तो लूँगी पेंसिल, अब मैं लिखूँगी और सेट करूँगी। तो देखिए अब मैं जाऊँगी नेक्स्ट में और लिखूँगी। तो जैसे जैसे मैं करती जाऊंगी वैसे वैसे बताती जाऊंगी और मैं बहुत ही ईजिली आप लोगों को thumbnail बता बनाना बताऊंगी, वैसे आप देखते जाना। मैंने लिखा मेरे जैसे, मैं इसको लिखा और सेट कर दिया। अब मैं कलर चेंज करूंगी। अब मैं आऊँगी प्लस पे। प्लस पे आने के बाद मैंने सेट कर दिया। फिर मैं एडिट पे जाऊंगी और दूसरा लिखूंगी। एडिट पे जाने के बाद अब मैं फिर लिखूंगी, फिर से पेंसिल उठाया और फिर से लिखना चालू कर दिया। thumbnail, तो मैंने लिखा thumbnail, तो अब thumbnail में ओके कर दूंगी और इसका भी अब कलर सेट करूंगी और बैकग्राउंड सेट करूंगी। पहले इसको मैं सेट कर दूंगी सही से, कौन से स्थान पे सेट करना है इसको सेट कर दूंगी। इसके बाद फिर कलर पे आई, तो मैं अब कलर उठाऊंगी। तो ये मैंने ब्लैक कलर सेट कर दिया, इसमें शैडो दे दिया और फिर से मैंने उठाया पेंसिल और एडिट किया और लिखा बनाना सीखो। तो thumbnail बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ देखते जाइए मैं कैसे क्या कर रही हूँ वैसे ही आप देखते जाइए और बना लीजिए।
तो सर्कल है जो बीच को, उसको मैं पकड़ करके छोटा बड़ा करूँगी, सेट करूँगी। तो मुझे तिरछा अच्छा लगा thumbnail, तो मैं तिरछा सेटिंग करूँगी। तो मैंने तिरछा साइड दिया है। अब सेट कर दिया, अब इसमें कलर दूँगी। तो मैंने ग्रीन कलर दे दिया, मुझे ग्रीन ही अच्छा लगा, मैंने ग्रीन दे दिया। अब गैलरी में जाऊंगी, अपनी पिक देखूंगी कौन सी पिक लगाऊं इसमें। तो मैंने बहुत सारी वीडियो अपलोड करके रखा हुआ है। अब मैं इसको लूँगी और क्रॉप करूँगी। बस हो गया, अब इसको भी सेट कर देती हूँ। अब इसमें भी मैं शेडो दूंगी, तो शेडो दूंगी और इसको स्ट्रोक करूंगी, शेडो दूंगी, बढ़ाऊंगी, तो फिर इसमें कलर आएगा, बढ़िया thumbnail बन करके तैयार हो जाएगा। आऊँगी मैं इम्बेस्ड में। इम्बेस्ड में आने के बाद इसको मैं जितना घुमाऊंगी उतना ही मेरा यानी कि कलर लाइट और डार्क होगा। तो मैं इसको ऑन करके पूरा डार्क कर देती हूँ, तो इसका शेडो ज़्यादा हो जाएगी। अब मैं आऊँगी विजेश इनेबल में, इनेबल में आऊँगी और तो इसको ऑन करूँगी तो देखिए कितना बढ़िया यानी कि रिंग टाइप तैयार होता है। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैं इनेबल ऑन कर देती हूँ, तो बहुत ही मस्त thumbnail मेरा बन करके तैयार होगा। अब इसके बाद मैं आती हूँ कलर में, प्लस में दबाऊंगी तो ये ऐसे मुझे कलर मिलेगा। मैं प्लस दबा के कलर को थोड़ा हल्का कर लेती हूँ, क्योंकि हल्का कलर अच्छा लगेगा, तो हल्का कर लिया मैंने। देखो कितना अच्छा बढ़िया शेडो आ चुका है पूरा। और मैं इसको अब स्ट्रोक कर दूंगी। स्ट्रोक करने से लाइट आ जाएगी और अब फिर मैं थोड़ा सेट कर देती हूँ। अब जाऊंगी लॉक, अब करती हूँ लॉक, तो मैंने लॉक कर दिया। अब बस मैं जाऊंगी और अब अपनी thumbnail को सेव करूंगी। तो आई मैंने सेव टू गैलरी हो गया, मैंने सेव कर दिया।